नमस्ते दोस्तों नमस्यवाय आज मैंने बनाई है बहुत ही चटपटी बहुत ही फटाक से बनने वाली दही वाली मिर्च की रेसिपी और यह बिल्कुल भी तीखा नहीं होता और खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगता है पराठे के साथ रोटी के साथ और चावल दा मिर्च के आप एक हपते तक रख्याव सकते हैं खराब नहीं होगा है तो देखिए सबसे पहले मैं ले लिए थोड़ी सी मोटी वाले मिर्च आइँ होप इसको भाव नगरी मिर्च बोलते हैं और ये तीखी नहीं होती मतलब बहुत बहुत लाइट तीखा होता है तो सेम र और अपने मन मुताबिक जैसे आपको टुकड़े में चाहिए चोटे टुकड़े में या होल मिर्च जैसे भी वैसे आप इसको काट लीजिए और बीच में एक शीरा लगाना है ताकि अंदर तक मसाला इसमें जा पाए तो देखिए मैं तो दो दो टुकड़े में काट रही तो ऐसे ही करके अपने मन के हिसाब से मिर्च को काट के रख लेंगे तो देखिए मैंने सारी मिर्चे काट के रख ली है और इधर मैंने थोड़ी सी लेस्न भी ली हुई है और इस लेस्न को भी मैंने एकदम बार एक बार एक तुकड़े में काटा है गला खराब है तो प्ल कि दाल रही हूं काली सर्सो की अगर यह नहीं तो पीली यूज कर सकते हैं अगर दालें हैं दाल आधी चम्मत जीरा तो बहुत थोड़ी से अच्छा बनता है यह उसके बाद में यह डाल रही हूं कलॉजी बोलते है यह मंग्री एक अनियन सीड कि तो आप समझे हूंगे और इसके बाद मैंने डाल दिया है कटा हुआ लेसन इन सारी चीजों को न थोड़ा सा चला लेंगे अभी में डाल दिया हुआ हींग मैंने लगभग आधा चममस डाला है हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इसमें और हींग बाद में इसलिए डाला है ताकि यह जले नही अदरवाइस ही एक दम जल जाता है तुरंत और थोड़ा सा चलाने के बाद मैंने डाल दिया है इसमें कटा हुआ मिर्च और फ्लेम मैंने रखा है बिल्कुल हाई और अभी इसमें कुछ भी नहीं डाल रही हूँ मैं सरफ इसको अच्छे से चला के और धग देना है और इसको मैंने डाल दिया है नमक स्वाट के हैसाब से सबजी से थोड़ा जाधा जाएगा इसमें उसके बाद मैंने डाला है थोड़ा सा Mangि ऑ बिल्कुल थोड़ी सी आधी चम्मच से भी कम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और ये है धनिया पाउडर आधी चम्मच उसके बाद ये सौंफ है एक चम्मच जिसको मैंने कूट लिया है मतलब इकदम महिन पाउडर नी बनाया है और साबूत भी नहीं है इसको थोड़ा सा कूट लिया है मैंने इन सब को डाल के बढ़िया से चला देना है उसके यह बार इसमें हम डालेंगे थोड़ा सझूर पाउडर तो मैंने आधी चम्मच से थोड़ा कमी लिया है यह डाल दिया है और यह मिर्च एक पाव थी उसकी हिसाब से में और इसमें डाल देना है दही यह नॉर्मल खाना खाने वालीinaire लगभग 5 चम्मच तेबल स्पुन से देखें तो तीन टेबल स्पुन के करीब है और अब दालने के पाद हम लगातार चलाना है इसको तब तक जब तक दही ने जबने करेंता हैं तो देखे लाने लग गया है तो इसको अच्छे से चला लेंगे उसके बार ज़ियर थ законते कि अभी फ्लेम में यां मिडियम और शबनाभ तोड़ी दिर अब देखने दिलेक्षे लाधी है मिर्च और मॉधिय और दहि पानी था थोड़ा भी हो गया है जल्दी से खराब ना हो तो इसको मैं चला के वापस से धक दे रहे हूं और फिर देखते हैं फाइनिल कैसा बनता है और सच बतारे। बहुत ही टेस्टी बनता है और अगर कोई सबची ना हो ना तो उस टेम आप इससे काम चला सकते हैं तो इसलिए इसको ट्राय कर ये एक बा में और आप कलर देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है और खाने में बहुत ही स्वाध होता है राजस्थान में बनता है यह तो बहुत ही अच्छा रेसिपी है तो आप लोग भी बजरूर ट्राय करिएगा तो अब मैंने गयस कर दिया है बंद और इसको थोड़ा सा खुला बहुत है कर दोंगी धनदा हो जाए और थनदा होने के बाद किसी भी कंटेनर में इसको निकालका है उल्म कर सकते हैं अगर कंठेनर कांच का हो तो कि दिख सकते हैं को bringing दिकत नहीं है तो यह अदुकी दही वाली रेसिपी जो बहुत ही फटाक से बनती हैं बहुत फयुदि होती है तो एक बार जरूर ठ्राइ करिए और रेसिपी अगर पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करतीचेगा कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में